हेलो बच्चों, हम लोग Digestive System स्टार्ट किए हुए हैं। तो Digestive System की सीरीज़ में आज हम डिस्कस करेंगे alimentary canal of digestive system. Alimentary canal क्या होती है और उसमें कौन-कौन से ऑर्गन्स पाए जाते हैं, उनका क्या रोल होता है। तो सबसे पहले हम देखेंगे मतलब माउथ, जो Alimentary Canal होती है वो माउथ से लेकर एनस तक फैली हुई होती है, उसे एलिम-, पूरी, पूरी गट को Alimentary Canal बोलते हैं। और उसमें माउथ आता है, फेरिंग्स के पार्ट्स आते हैं। इसके साथ साथ जैसे पहले हम थोड़ा सा डायग्राम के बेसिस पे देख लेते हैं कि Alimentary Canal क्या होती है। तो सबसे पहले माउथ पार्ट होता है, माउथ से हम खाना खाते हैं। उसके बाद यहाँ पे फेरिंग्स होता है, और ये तो हम लोग पढ़ चुके हैं सेलेब्री ग्लैंड्स क्या होती हैं, लीवर क्या होता है, गॉल ब्लेडर क्या होता है, ये चीज़ें हम डिस्कस कर चुके हैं, तो इनके बारे में डिस्कस नहीं करेंगे। हम पढ़ेंगे माउथ क्या होता है, माउथ से किस तरीके से खाना हम लोग इंटेक करते हैं। उसके बाद हम फेरिंग्स पे जाता है खाना, उसके बाद इसोफेगस से होते हुए फूड, फूड जो होता है स्टमक में आ जाता है, इसे स्टमक बोलते हैं। और फिर स्टमक से खाना इंटेस्टाइन में आता है। इस पार्ट को, यहाँ से इस पार्ट को इंटेस्टाइन बोलते हैं। तो इसमें ये स्मॉल इंटेस्टाइन है, ये जो डार्क पर्पल कलर, ये जो पर्पल कलर का है स्मॉल इंटेस्टाइन है, और जो इस तरीके से बना हुआ है ये, ये और पूरा ये, इसको बोलते हैं लार्ज इंटेस्टाइन। तो स्मॉल इंटेस्टाइन बेसिकली उसके तीन पार्ट होते हैं, लार्ज इंटेस्टाइन के भी तीन पार्ट होते हैं। ये चार सारी चीज़ें हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। और इसके बाद यहाँ पे होता है, यहाँ पे ये चीज़ें, यहाँ पे ये चीज़ें मूव होती हैं और यहाँ पे फिर एनस का फॉर्मेशन करती हैं और चीज़ें मतलब बाकी ब-, जो अनडाइजेस्टेड फूड होता है वो एक्सक्रीट आउट हो जाता है बॉडी के बाहर। ओके, तो माउथ हो गया, फेरिंग्स हो गया, इसोफेगस हो गया। तो जैसे इसोफेगस क्या होता है, हम बहुत दि-, बहुत टाइम से पढ़ते आ रहे हैं। यहाँ पे इसोफेगस और स्टमक का डायग्राम हम साथ में देख रहे हैं। इसोफेगस वो होता है जो एक आ, मतलब एक न, न, नली के आकार की संरचना होती है जिससे खाना फेरिंग्स से स्टमक में जाता है। और रिमेंबर यहाँ पे स्फिंक्टर भी पाए जाएँगे। ऑलमोस्ट इसोफेगस के बाद, स्टमक के बाद, इंटेस्टाइन के बाद, मतलब स्मॉल इंटेस्टाइन से लार्ज इंटेस्टाइन में भी जाएँगे, वहाँ पे भी वॉल्व पाया जाएगा ताकि खाना वापस ना आए, एक जगह से जब पास आउट हो जाए तो दोबारा उसी जगह पे ना आए। तो जैसे इसोफेगस जो होता है, इसोफेगस का जैसे अगर हम इसको मतलब one by third, one by third part में डिवाइड कर दें तो जो थ-, मतलब वन बाई थर्ड पार्ट होता है वो वॉलेंट्री होता है, जो वन बाई थर्ड पार्ट होता है बीच का वो वॉलेंट्री प्लस इनवॉलेंट्री होता है, और जो लास्ट का इतना पार्ट होता है वो इनवॉलेंट्री होता है।
पिछले वीडियो में हमने आपको डिटेल में बताया था कि वॉलेंट्री मसल्स क्या होती हैं और इनवॉलेंट्री मसल्स क्या होती हैं। वॉलेंट्री का मतलब जो हमारी इच्छा अनुसार रेगुलेट होती हैं, इनवॉलेंट्री का मतलब जो अपने आप रेगुलेट होती हैं, उनमें हमारा कोई रोल नहीं होता, हम अपनी इच्छा से उन्हें नहीं रोक सकते। अगर एक बार खाना यहाँ चला गया तो अपने आप नीचे जाएगा, उसमें हमारा कोई रोल नहीं रहेगा। इसके बाद यहाँ पे एक स्फिंक्टर पाया जाता है। स्फिंक्टर, अच्छा देखो दो चीज़ें होती हैं, एक स्फिंक्टर होता है और दूसरा वल्व होती है। क्या डिफरेंस होता है स्फिंक्टर और वॉल्व में? स्फिंक्टर दो जो होते हैं उनकी ओपनिंग बोथ साइड होती है, मतलब स्फिंक्टर से मतलब इस साइड से इस साइड भी मूवमेंट होगा और अपोजिट साइड में भी मूवमेंट हो सकता है, लेकिन वॉल्व में कभी भी अपोजिट फ्लो नहीं होता है, वो कभी भी नहीं होगा। जैसे हार्ट में पाई जाती हैं और इंटेस्टाइन में भी पाई जाती हैं, वहाँ पे भी हम देखेंगे तो खाना कभी भी वापस बैक फ्लो नहीं होगा जहाँ पे वॉल पाई जाएंगी। स्फिंक्टर में, में भी हो सकता है। कभी कभी क्या होता है कि हमारी बॉडी में बहुत ज़्यादा एसिड बन जाता है, क्योंकि एसिड होता है स्टमक में, मान लो खाना अच्छे से प्रॉपर डाइजेस्ट नहीं हुआ, बहुत ज़्यादा एसिड बन गया, तो वो खाना वॉमिटिंग के थ्रू हमारी मुंह से बाहर आ सकता है जो हम खाते हैं। लेकिन वेल्व होगी, अगर यहाँ पे वेल्व प्रेजेंट होती स्फिंक्टर की जगह, तो ये खाना फिर कभी भी वापस नहीं आता, चाहे वो अच्छा होता या ख़राब होता। तो यहाँ पे जो स्फिंक्टर पाया जाता है उसको गैस्ट्रो इसोफेजियल स्फिंक्टर बोलते हैं। तो इसोफेगस से खाना स्फिंक्टर के थ्रू स्टमक में आ गया। ओके, स्टमक के तीन पार्ट होते हैं, या हम इनके सारे पार्ट के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। तो स्टमक में सबसे ऊपर का जो स्टमक का जो सबसे ऊपरी एरिया होता है, एक मिनट, स्टमक का जो सबसे ऊपरी एरिया होता है उसे कार्ड, वेट ए मिनट, हाँ, उसको कार्ड, कार्डियक बोलते हैं। उसके जस्ट नीचे फंडिंग, फंडिक होता है, उसके जस्ट नीचे कार्पस होता है, यहाँ पे, यहाँ पे कार्पस होता है और यहाँ पे पाइलोरिक होता है, यहाँ पे पाइलोरिक होता है। अब पाइलोरिक के जस्ट नीचे स्फिंक्टर पाया जाता है, जिसे हम पाइलोरिक स्फिंक्टर के नाम से जा, जानते हैं। कलर चेंज कर लेती हूँ, थोड़ा ज़्यादा विजुअल होगा। इसे हम पाइलोरिक स्फिंक्टर के नाम से जानते हैं। अच्छा, हमने इस पीडीएफ में हमने क्या, इस स्लाइड में हमने क्या पढ़ा है, इस स्लाइड में हमने पढ़ा है कि खाना माउथ के थ्रू फेरिंग्स में आता है, फेरिंग्स के बाद इसोफेगस में आता है। इसोफेगस का one third part voluntary, one third part voluntary plus involuntary और वन थर्ड पार्ट इनवॉलेंट्री होता है। इसोफेगस से खाना स्टमक में आता है और इसोफेगस के लास्ट पार्ट में एक स्फिंक्टर पाया जाता है जिसे हम गैस्ट्रो इसोफेजियल स्फिंक्टर बोलते हैं। इसके बाद खाना स्टमक में आ जाता है। स्टमक में, स्टमक के तीन पार्ट होते हैं या हम चार भी बोल सकते हैं। स्टमक का जो सबसे ऊपर का पार्ट होता है उसको क्या बोलते हैं, सेकंड पार्ट जो होता है उसको, थर्ड पार्ट जो होता है उसको, और लास्ट पार्ट जो होता है उसको ये बोलते हैं, है ना। अब जो लास्ट पार्ट है उसके बाद ये इंटेस्टाइन में आएगा और यहाँ पे भी एक स्फिंक्टर पाया जाएगा। इस स्फिंक्टर, इस स्फिंक्टर का नाम स्टमक के नाम से ही है, मतलब पायलोरिक स्फिंक्टर बोलते हैं इसको। और इस स्फिंक्टर को कार्डियक स्फिंक्टर भी बोलते हैं क्योंकि यहाँ पे कार्डियक मतलब ऊपरी एरिया होता है। इसके बाद नेक्स्ट, अब देखो स्टमक को हम गैस्टर भी बोलते हैं, गैस्टर भी इसका दूसरा नाम है, स्टमक को गैस्टर भी बोला जाता है। और इसमें सिंपल कॉल्यूमिनर एपिथेलियल टिश्यू से मिलके बना हुआ होता है। ये तो हम हर उसमें डिस्कस करते आए हैं, अगर आपके लिए यूजफुल हो तो इस पॉइंट को आप उठा सकते हैं, अदरवाइज आप स्किप कर सकते हैं। हाँ, ये इसमें गैस्ट्रिक ग्लैंड्स पाई जाती हैं, हमने पढ़ा है। हाँ, इसमें गैस्ट्रिक ग्लैंड्स पाई जाती हैं, कितनी, 3.5 करोड़ होती हैं गैस्ट्रिक ग्लैंड्स। और ये सिंपल होती है, ब्रांच्ड होती है, ट्यूबुलर ग्लैंड्स होती हैं। किस तरीके की होती है, जैसे ये ग्लैंड है, ये हमने मतलब एक, एक हमने ये गैस्ट्रिक ग्लैंड्स देखी है, इस तरीके से पाई जाती है। इसका जो नेक रीजन होता है, नेक रीजन होता है उसमें म्यूकस ग्लैंड पाई जाती हैं जो म्यूकस का सिक्रीशन करती हैं। और उसके जस्ट नीचे यहाँ पे चीफ, चीफ सेल्स पाई जाती हैं और यहाँ पे पेराइटल सेल्स भी पाई जाती हैं। और ये एंडोक्राइन है, इसका, इसका अभी यहाँ पे कोई रोल नहीं है, ये एंडोक्राइन ग्लैंड है। जहाँ हम एंडोक्राइन ग्लैंड पढ़ेंगे तो वहाँ पे हम इसका भी प्रिपरेशन मतलब स्टडी करेंगे। इसको मैं आपको फ्लो चार्ट के थ्रू बताती हूँ। देखिए, जो गैस्ट्रिक ग्लैंड्स होती हैं उसमें म्यूकस नेक सेल्स भी पाई जाती हैं, हमने देखा नेक एरिया में पाई जाती है, और ऑक्जेंटिक सेल्स भी पाई जाती हैं और चीफ सेल्स भी पाई जाती हैं। ओके, तो ये ऑक्जेंटिक सेल्स को ही पैर, मतलब पेराइटल सेल्स बोलते हैं, ठीक है। और यहाँ से ही एच सी एल का सिक्रीशन होता है। एच सी एल के साथ साथ सी I F का भी सिक्रीशन करते हैं, जो कि हेल्पफुल होता है एब्जॉर्प्शन ऑफ विटामिन 12 के लिए, ठीक है। तो हम बेसिकली पढ़ते हैं कि जो पैरोटिड, मतलब जो ऑक्जेंटिक सेल्स होती हैं वो क्या करती हैं, वो एच सी एल का सिक्रीशन करती हैं। जो म्यूकस सेल्स होती हैं वो सिक्रीट करती हैं म्यूकस, और जो चीफ सेल्स होती हैं इन्हीं को पेप्टिक सेल्स भी बोलते हैं, ये एंजाइम का सिक्रेशन करती हैं। कौन कौन से एंजाइम का सिक्रेशन करती हैं? प्रोटीन डाइजेस्टिव एंजाइम का सिक्रेशन करती हैं और गैस्ट्रिक लाइपेज का भी सिक्रेशन करती हैं। तो प्रोटीन डाइजेस्टिव मतलब प्रोटीन डाइजेस्टिव एंजाइम्स जो होते हैं उसमें पेप्सिनोजन को सिक्रीट करती हैं और प्रोरेनिन को सिक्रीट करती हैं। प्रोरेनिन जो होता है वो मिल्क के मतलब मिल्क के डाइजेशन के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। और जैसे इसमें पेप्सिनोजन है और प्रोरेनिन है, ये दोनों एंजाइम्स इनएक्टिव एंजाइम्स हैं। जब ऑक्जेंटिक सेल्स एच सी एल का सिक्रेशन करेंगी फिर वो एच सी एल पेप्सिनोजन को पेप्सिन में कन्वर्ट कर देगा और प्रोरेनिन को रेनिन में कन्वर्ट कर देगा और ये एंजाइम्स एक्टिव हो जाएंगे और डाइजेशन की प्रोसेस फर्दर कंटिन्यू हो जाएगी। हाँ, एक बात और है, बहुत मतलब अगर उस तरह कहा जाए कि जो स्टमक होता है उसमें डाइजेशन की प्रोसेस कंटिन्यू रहती है, लेकिन उसमें पर्टिकुलर किसी भी प्रकार का डाइजेशन होता है या बहुत ज़्यादा ऐसी बात किया जाए तो उसमें पर्टिकुलर कुछ कुछ डाइजेशन नहीं होता, लेकिन डाइजेस्टिव एंजाइम्स डाइजेशन के जो बाकी काम हैं वो सारा तो वो करती है ना, उसको एसिडिक इन्वायरमेंट तो प्रोवाइड करती है, एच सी एल का सिक्रीशन करती है, बाकी जो मिल्क वगैरह उनका डाइजेशन करवाती है और विटामिन बी ट्वेल्व का एब्जॉर्प्शन करवाता है स्टमक। स्टमक के एसिड के कारण ही वहाँ का टेम्परेचर 1.5 पीएच, सॉरी वहाँ का पीएच 1.5 होता है। ठीक है, ये हुई स्टमक की बात। स्टमक के बाद हम आ गए स्मॉल इंटेस्टाइन में। अब हम इंटेस्टाइन पढ़ेंगे जो कि दो होती हैं, एक स्मॉल इंटेस्टाइन एक लार्ज इंटेस्टाइन। तो स्मॉल इंटेस्टाइन जो होती है 6.5 मीटर इसकी लेंथ होती है और 2.5 सेंटीमीटर इसका डायमीटर होता है। ओके, इसके तीन पार्ट होते हैं, एक होता है डिओडिनम, एक होता है जुजुनम और एक होता है इलियम। यहाँ पे बनाऊँ क्या? वैसे अभी थोड़ा सा मुझे बनाने में दिक्कत होती है लेकिन अंडरस्टूड रहेगा, मैं बनाती हूँ, आप लोग थोड़ा देखिए। जैसे ये स्टमक बना दिया मैंने, ओके, अब यहाँ से ये स्मॉल इंटेस्टाइन, अब स्मॉल इंटेस्टाइन यहाँ से, एक मिनट, स्मॉल इंटेस्टाइन यहाँ से अंदर चली जाएगी और यहाँ पे ही पाई जाएगी लार्ज इंटेस्टाइन। तो लार्ज इंटेस्टाइन भी बना देती हूँ मैं। ये हो गया लार्ज इंटेस्टाइन और जो ये स्मॉल इंटेस्टाइन आई तो यहाँ पे स्मॉल इंटेस्टाइन इसके अंदर रहेगी और यहाँ पे लास्ट पार्ट जो होगा वो यहाँ पे लार्ज इंटेस्टाइन से अटैच रहेगा और यहाँ पे भी एक वाल्व पाया जाएगा। ओके, ठीक है। देखो जो स्मॉल इंटेस्टाइन अभी हमने देखा ये इसोफेगस है, ये स्टमक है, यहाँ पे जो खा, यहाँ से जो खाना आता है उसे बोलस कहते हैं। यहाँ पे जो खाना गैस्ट्रिक जूस मिल जाता है तो उसको काइम बोलते हैं और काइम फिर आता है डिओडिनम में। यहाँ पे पैलोरिक स्फिंक्टर पाए जाते हैं, मैंने बताया स्फिंक्टर पाया जाता है जो कि खाने को बैक फ्लो होने से रोकेगा। और ये यहाँ पे डिओडिनम है, डिओडिनम का मतलब कैसे, डिओ मतलब दो और डिनम मतलब दस, मतलब बारह। बारह मुट्ठियों को अगर हम एक साथ रखेंगे तो इतना इतना मोटा डिओडिनम होता है, बारह मुट्ठियों बराबर, बारह उंगलियों बराबर हमारे, इसलिए इसका नाम डिओडिनम रखा गया है। तो यहाँ पे ये डिओडिनम हो गया, यहाँ से अंदर आएंगे, ये बहुत डायग्राम में विजुअल नहीं रहता। फिर ये ये जो पार्ट है ये स्मॉल इंटेस्टाइन का सेकंड पार्ट जिजुनम है, और जो ये लास्ट वाला पार्ट है इसको इलियम बोलते हैं। ओके, और इसके बाद यहाँ से लार्ज इंटेस्टाइन स्टार्ट हो जाएगा। तो देखिए एक हो गया, फर्स्ट पार्ट हो गया ड्यूडिनम, सेकंड पार्ट हो गया डिओडिनम, जिजुनम, और लास्ट पार्ट हो गया इलियम। इलियम ही अटैच होता है सीकम से। सीकम क्या है? लार्ज इंटेस्टाइन का पार्ट है। यहाँ पे सीकम पाया जाता है, ठीक है। फिर यहाँ पे कोलोन पाया जाता है। कोलोन तीन प्रकार के होते हैं। इसके बाद यहाँ पे रेक्टम पाया जाएगा और ये एनस है जहाँ से अनडाइजेस्टिव मटेरियल्स एक्सक्रीट आउट हो जाएंगे। नेक्स्ट स्लाइड में भी थोड़ा डिस्कस कर लेते हैं तो आपको ज़्यादा समझ में आएगा। जैसे ये लार्ज इंटेस्टाइन है, ये 1.5 मीटर लॉन्ग होती है और 6.5 मीटर इसका डाई सेंटीमीटर इसका डायमीटर होता है। इसमें तीन पार्ट होते हैं जैसा कि हम पढ़ ही चुके हैं। कोलोन हो गया, सॉरी सीकम हो गया, कोलोन हो गया और रेक्टम हो गया। तो जो सीकम होता है उसमें मतलब पहले के ज़माने में कहते हैं कि इंसान जो हुआ करते थे उनके पूंछें पाई जाती थी। अब अब के इंसानों में पूंछ नहीं पाई जाती है ना, हमारे पास तो नहीं है। तो वो अब सिर्फ मतलब एक्सटिंक्ट हो गई है, लेकिन उसका सिर्फ थोड़ा सा इवोल्यूशनरी पार्ट हल्का सा बचा हुआ है जिसे वर्मी फॉर्म अपेंडिक्स बोलते हैं। बाकी चीज़ें सब इवो, इवो, मतलब इवोल्यूशन के थ्रू हट गई हैं। तो वो इसी एरिया में पाया जाता है, वर्मी फॉर्म अपेंडिक्स पाया जाता है। थोड़ी सी अपेंडिक्स मतलब किसी किसी में दिखती है, किसी किसी में दिखती भी नहीं है। और ज़्यादा प्रॉब्लम होती है तो ऑपरेशन के थ्रू डॉक्टर उसको निकाल भी देते हैं, क्योंकि उसका हमारी लाइफ में अब कोई यूज़ नहीं है। वो एक एक्स्ट्रा मतलब है, जैसे अकल डाढ़ होती है वो एक्स्ट्रा है, ये कान है इनका कोई यूज़ नहीं, ये बाहर सॉरी सुनने में आता है, हालांकि लड़कियां सुनती नहीं, वो अलग बात है। ये जो एक्स्ट्रा ईयर पिन्ना है इसका कोई यूज़ नहीं है। ह्यूमन बॉडी में हेयर्स होते हैं उनका आज के डेट में कोई यूज़ नहीं है, क्योंकि हम सब घरों में रहते हैं, पहले जंगलों में रहते थे तो इन सारी चीज़ें रिक्वायर इनकी रिक्वायरमेंट होती थी। अब धीरे धीरे ये सारी चीज़ें इवॉल्व हो रही हैं तो इसका कोई यूज़ नहीं है। तो सीकम जो होता है वो इलियम से अटैच रहता है और इसमें एक वेल्व पाई जाती है जिसे इलियोसीकल वेल्व बोलते हैं। ये इसलिए पाई जाती है ताकि जो खाना अब इंटेस्टाइन में आ गया है, अब ऐसा तो पॉसिबल नहीं है कि इंटेस्टाइन से खाना पूरा बॉडी के बाहर आएगा, ऐसा नहीं होता है। खाना इसोफेगस का अगर कोई प्रॉब्लम हुई तो बाहर आ सकता है और स्टमक का अगर कोई प्रॉब्लम हुई तो बाहर आ सकता है, इंटेस्टाइन से खाना कभी भी बाहर नहीं आता। तो अब वो खाना अगर स्मॉल इंटेस्टाइन से लार्ज इंटेस्टाइन में जा रहा है तो वो रिटर्न स्मॉल इंटेस्टाइन में ना आए, इसके लिए यहाँ पे वेल्व पाई जाती है। ओके, नेक्स्ट हमने पढ़ा लार्ज इंटेस्टाइन के तीन पार्ट होते हैं, एक होता है सीकम, कोलोन और रेक्टम। कोलोन में एक असेंडिंग, एक ट्रांसवर्स, एक डिसेंडिंग कोलोन होता है। ये क्या होते हैं देखिए, ये हमने अपना छोटू सा डायग्राम बनाया था। तो इसमें से जो ये वाला पार्ट है, ये यहाँ से देखें तो ये ऊपर की तरफ चढ़ता हुआ असेंडिंग, ये वाला पार्ट ट्रांसवर्स और ये वाला पार्ट डिसेंडिंग कहलाएगा, ठीक है। और फिर ये वाला पार्ट रेक्टम कहलाएगा और फिर लास्ट में एनस के थ्रू अनडाइजेस्टेड मटेरियल बॉडी से एक्सक्रीट आउट हो जाएगा। ओके ओके अब हम इस लेक्चर को ख़त्म करते हैं। हमारा Digestive System का लास्ट लेक्चर बचा हुआ है, जिसमें हम सारे एंजाइम्स के बारे में बात करेंगे कि कौन सा एंजाइम कहाँ से निकलता है या कहाँ से कहाँ उसका फॉर्मेशन होता है, मतलब सिक्रीट होता है और वो क्या काम करता है, कौन सा एंजाइम किस चीज़ के डाइजेशन के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, कौन कार्बोहाइड्रेट का डाइजेशन करता है, कौन लिपिड का करता है, कौन कार्बोहाइड्रेट का करता है, ये हम पढ़ेंगे अपने नेक्स्ट वीडियो में और वो ही हमारा लास्ट वीडियो भी होगा Digestive System का।